Makar Sankranti दो हज़ार चौबीस शुभ मुहूर्त, पूजा विधि, महापुण्यकाल का समय। आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे साल दो हज़ार चौबीस में मकर संक्रांति कब है, पूजा का शुभ मुहूर्त, पूजा विधि और इसके महत्व के बारे में।
हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Upchar Nuskhe में।
मकर संक्रांति का पर्व सूर्यदेव के मकर राशि में गोचर करने पर मनाया जाता है। सूर्य का राशि परिवर्तन ही मकर संक्रांति कहलाता है। ज्योतिष अनुसार जब सूर्य धनु राशि से निकलकर मकर राशि में प्रवेश करते हैं तब उस दिन मकर संक्रांति होती है। इस समय सूर्य दक्षिणायन से उत्तरायण हो जाते हैं, इसीलिए इसे उत्तरायण भी कहा जाता है। आइए जानते हैं साल दो हज़ार चौबीस में मकर संक्रांति या उत्तरायण किस दिन है, पूजा का शुभ मुहूर्त, पूजा विधि और इसका महत्व क्या है। मकर संक्रांति शुभ मुहूर्त दो हज़ार चौबीस। साल दो हज़ार चौबीस में मकर संक्रांति का पर्व पंद्रह जनवरी सोमवार के दिन मनाया जाएगा। मकर संक्रांति का क्षण रहेगा चौदह जनवरी रात्रि दो बजकर चौवन मिनट पर। संक्रांति पुण्यकाल मुहूर्त होगा पंद्रह जनवरी प्रातःकाल सात बजकर पंद्रह मिनट से शाम पाँच बजकर छियालीस मिनट तक। संक्रांति महापुण्यकाल मुहूर्त होगा पंद्रह जनवरी प्रातःकाल सात बजकर पंद्रह मिनट से प्रातःकाल नौ बजे तक। मकर संक्रांति पूजा विधि। शास्त्रों के अनुसार मकर संक्रांति के दिन सूर्यदेव को अर्घ और पवित्र नदियों में स्नान दान का विशेष महत्व है। इस दिन सूर्य पूजा और गंगा जल से स्नान करें। संभव हो तो सूर्योदय से पहले उठकर तिल मिले जल से स्नान करें, फिर सूर्यदेव को जल का अर्घ देकर ओम सूर्याय नमः मंत्र का जाप करें। मकर संक्रांति पर भगवान सूर्यदेव की पूजा के बाद तिल, उड़द दाल, चावल, गुड़, वस्त्र व धन आदि किसी ब्राह्मण को दान करना चाहिए। साथ ही इस दिन भगवान को तिल और खिचड़ी का भोग लगाना शुभ होता है। मकर संक्रांति का महत्व। पौराणिक कथाओं के अनुसार इस दिन सूर्यदेव अपने पुत्र शनि के घर जाते हैं। शनि मकर व कुंभ राशि के स्वामी हैं, जिस कारण यह पर्व पिता पुत्र के मिलन का प्रतीक है। कुछ जगहों पर तो इसे नई फसल और नई ऋतु के आगमन के रूप में मनाया जाता है। इस दिन तिल और गुड़ से बने लड्डू व अन्य मीठे पकवान बनाने की परंपरा है, क्योंकि ऐसी मान्यता है कि इस समय ठंड का मौसम होता है और ऐसे में तिल व गुड़ से बने लड्डू स्वास्थ्य की दृष्टि से लाभदायक होते हैं। इस दिन खिचड़ी बनाने, खाने और खिचड़ी का दान करने का भी खास महत्व है। माना जाता है कि मकर संक्रांति पर खिचड़ी खाने और दान करने से कुंडली में ग्रहों की स्थिति मजबूत होती है।
फ्रेंड्स, अगर आपको हमारे द्वारा दी गई ये सभी जानकारियाँ पसंद आई हों तो आप Upchar Nuskhe चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें।